हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Astrology Tips Hindi में। 20 अप्रैल 2023 एक साथ दिखेंगे तीन सूर्य ग्रहण। भारत में कितने बजे, कब और कहां दिखेगा? चार राशियां तो होंगी मालामाल, लेकिन ये लोग रहें सतर्क। दोस्तों, साल का पहला ग्रहण अब बहुत जल्दी लगने वाला है, जो कि 20 अप्रैल दिन गुरुवार को लगेगा। साल 2023 में कुल चार ग्रहण लगेंगे, जिनमें से दो सूर्य ग्रहण होंगे और दो चंद्र ग्रहण। 20 अप्रैल को लगने वाला यह साल का पहला ग्रहण है। इसी दिन बैसाख की अमावस्या है। ये ग्रहण मेष राशि और अश्विनी नक्षत्र में लगेगा, जिस वजह से सूर्य ग्रहण का सबसे ज्यादा प्रभाव मेष राशि के जातकों पर रहेगा। 20 अप्रैल दिन गुरुवार को लगने वाले सूर्य ग्रहण का समय सुबह सात बजकर चार मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा, यानी ग्रहण की कुल अवधि पाँच घंटे चौबीस मिनट की होगी। बता दें कि यह ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा, जिस वजह से सूतक काल और नियम भी भारत में मान्य नहीं होंगे। साल 2023 का पहला सूर्य ग्रहण भारत में तो नहीं दिखाई देगा, लेकिन दुनिया के अलग-अलग भागों में इसे देखा जा सकेगा। 20 अप्रैल को लगने वाला सूर्य ग्रहण ऑस्ट्रेलिया, पूर्व और दक्षिण एशिया, प्रशांत महासागर, अटलांटिका और हिंद महासागर में दिखाई देगा। दोस्तों, इस बार का सूर्य ग्रहण बेहद ही खास रहने वाला है, क्योंकि यह सूर्य ग्रहण तीन रूपों में देखने को मिलेगा। इनमें आंशिक, पूर्ण और कुंडलाकार सूर्य ग्रहण शामिल होंगे। वैज्ञानिकों ने 20 अप्रैल को लगने वाले सूर्य ग्रहण को हाइब्रिड सूर्य ग्रहण का नाम दिया है। यह हाइब्रिड सूर्य ग्रहण 100 साल में एक ही बार लगता है। सूर्य ग्रहण का कई राशियों के जीवन पर अच्छा तो कई राशियों के जीवन पर बुरा प्रभाव रहने के संकेत हैं। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे यह सूर्य ग्रहण किन राशियों के लिए भाग्यशाली रहेगा और किन राशि वाले जातकों को ग्रहण के दौरान सावधान रहने की जरूरत है। दोस्तों, इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें, जिससे आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। वृषभ राशि। सूर्य ग्रहण पर भाग्यशाली राशि में सबसे पहली राशि है वृषभ राशि। इस दौरान आपकी मुश्किलें धीरे धीरे खत्म होंगी। आपका आर्थिक पक्ष मजबूत होगा, रुके हुए कार्य पुनः गति पकड़ेंगे। इन राशि के जातकों पर अभी तक यदि नौकरी और रोजगार संबंधित कोई बाधाएं आ रही थी तो वह भी इस दौरान समाप्त होने के योग हैं। साथ ही आपको तरक्की के नए अवसर मिलेंगे। परिजनों का भी आपको पूर्ण सहयोग मिलेगा। सूर्य ग्रहण पर दूसरी भाग्यशाली राशि है मिथुन राशि। 20 अप्रैल को लगने वाला साल का पहला सूर्य ग्रहण मिथुन राशि के जातकों के लिए शुभ रहेगा। इस दौरान आपको शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। नौकरी और व्यापार में लाभ के योग हैं। पूर्व में आपके द्वारा किया गया धन निवेश आपको दो गुना फल प्राप्त करा सकता है। खर्चों में बढ़ोतरी होगी, लेकिन आय में भी वृद्धि के संकेत हैं। परिवार का सुख और सहयोग बना रहेगा। नए संपर्क बनेंगे जो कि भविष्य में आपके लिए काफी फायदेमंद साबित होंगे। सेहत भी आपके इस दौरान बढ़िया रहेगी। धनु राशि। धनु राशि के जातकों पर भी सूर्य ग्रहण का सुप्रभाव पड़ने की संभावना है। नई योजनाओं पर काम कर रहे लोगों को कामयाबी मिलेगी और वहीं अगर जिनका पैसा कहीं फंसा हुआ है उन्हें भी पैसा पुनः वापस मिलने के योग है। जीवन साथी के साथ संबंधों में निकटता आएगी और परिवार के सदस्यों के साथ आप अच्छा समय व्यतीत करेंगे। प्रेम जीवन में सुख का अनुभव करेंगे। भाग्य और धन धान्य में वृद्धि होगी। लंबे समय से चली आ रही आर्थिक परेशानियों से आपको छुटकारा मिल सकता है। मीन राशि।
यह सूर्य ग्रहण मीन राशि के जातकों के लिए शुभ परिणाम देने वाला साबित होगा। कहीं से आपको कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। इस दौरान आय में बढ़ोतरी तो होगी, लेकिन अनावश्यक के खर्चे भी हो सकते हैं। यदि आप खर्चे में नियंत्रण करने में कामयाब हुए तो आप अच्छा धन संचय कर पाने में सफल होंगे। सूर्य ग्रहण के दौरान आपको बस अपनी सेहत पर ध्यान देने की आवश्यकता है। इस दौरान वाणी पर संयम रखते हुए व्यर्थ के वाद विवादों से बचें। दोस्तों, साल का पहला सूर्य ग्रहण विशेष रूप से मेष राशि के जातकों को प्रभावित करेगा। इसके साथ ही सिंह राशि और कन्या राशि के जातकों पर सूर्य ग्रहण का नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। इन तीन राशि के जातकों को सूर्य ग्रहण के दौरान विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता है। धन हानि की संभावना है। इस समय सफलता प्राप्त करने के लिए आपको अधिक मेहनत करनी होगी। इस दौरान किसी बाहरी व्यक्ति पर भरोसा करने से बचें। धन खर्च सोच समझ कर ही करें। खासकर साझेदारी के कार्यों में सतर्क रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य का अत्यधिक ध्यान रखने की आपको सलाह दी जाती है, क्योंकि ऐसा न करने से आपको स्वास्थ्य संबंधित गंभीर समस्याएं हो सकती हैं। इसलिए खान पान पर ध्यान दें। इस राशि के जातक ग्रहण काल में मंत्रों का जाप करें। इसके अलावा कर्क, तुला, कुंभ, वृश्चिक और मकर राशि वालों के लिए यह सूर्य ग्रहण सामान्य रहेगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। आगे के ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय माता दी।